हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर आप सभी को फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं MIUI 13 के बारे में। इसकी जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज निकल के आ गया है। इसका जो है Release Date, इसका Features क्या क्या है, सपोर्टेड डिवाइस क्या है, ये सारे जो है जानकारी निकल के आ गया है। तो फ्रेंड्स, आप अगर Xiaomi की डिवाइस यूज करते हैं तो आपके लिए गुड न्यूज है। आपके डिवाइस में जो है बहुत ही जल्दी MIUI 13 के अपडेट मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए। आज हम वीडियो में सारे क्वेरीज जो है, latest news, latest release date, इसका Features क्या क्या है, सपोर्टेड डिवाइस क्या है, सारे जानकारी जो है आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए Xiaomi device के रिगार्डिंग अपकमिंग अपडेट्स की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, Xiaomi काफ़ी पॉपुलर एक ब्रांड है। एंड फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा इसमें जो है बहुत ही जल्दी जो है MIUI 13 का अपडेट मिलने वाला है। इसके रिगार्डिंग जो लेटेस्ट न्यूज निकल के आया है, इसमें मैं बताना चाहूँगा इसका जो Release Date है ये जो है निकल के आ चुका है। तो फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा इसकी जो MIUI 13 का जो है सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है इमर्स चल रहा है। इसका जो है स्क्रीनशॉट भी निकल के आया है, तो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसमें जो है साफ साफ देख सकते हो चाइनीज़ लैंग्वेज में लिखा हुआ है। तो चाइनीज़ मार्केट में जैसे ही ये अपडेट आ जाएंगे उसके 1 वीक के अंदर अंदर जो है इंडियन मार्केट में जो है ये अपडेट आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं बात करूँ इसकी रोल आउट बैचेस की, इसका रोल आउट डिटेल्स की, इसमें जो है कौन से कौन से महीने में आपको जो है ये अपडेट देखने को मिलेंगे, MIUI 13 का अपडेट आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा इसका जो बीटा टेस्टिंग है, फर्स्ट बीटा टेस्टिंग ऑलरेडी शुरू हो चुका है। जून 2021 से जो है ऑलरेडी इसका बीटा टेस्टिंग शुरू हो चुका है। And end of the year 2021 की एंड तक जो है ये अपडेट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा इसका Release Date की, तो फ्रेंड्स मैं आपको पहले ही बताया था इस साल की जो है एंड तक आपको जो है ये जो MIUI 13 का अपडेट जो है मिलना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा ये जो अपडेट है एंड्रॉयड 11 बेस अपडेट होने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये जो है एक अनऑफिशियल लिस्ट है जो निकल के आया है MIUI 13 के रिगार्डिंग। इसमें जो है बहुत सारे डिवाइसेस का नाम है। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको जो है सारे डिवाइसेस का नाम बताऊंगा, कम से कम 50 से 60 डिवाइसेस का नाम है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। इस लिस्ट में जो है आपके डिवाइस का नाम भी हो सकता है। सबसे पहले तो आता है Redmi Note 8, Note 8T and 8 Pro, Redmi 10X 5G, 10X Pro, Redmi 10X and Redmi 10X 4G, Redmi 9, Redmi 9S, 9 Pro, 9 Pro Max, Redmi 5, Redmi 9 5G, Redmi 9T and Redmi 9 Pro 5G। इसके साथ साथ Redmi 9 4G, Redmi 9T, 9T, 9 Power, ये सारे डिवाइसेस में जो है आपको अपडेट देखने को मिलेंगे। MIUI 13 का अपडेट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद आता है Redmi 9A, 9AT, 9i, 9, 9 Prime, 9 series के जो है मैक्सिमम सारे डिवाइसेस में जो है आपको अपडेट देखने को मिलेंगे। इसके बाद आता है Redmi Note 10 series. Note 10 series में Redmi Note 10, Note 10 Pro, Note 10 Pro Max, K20, K20 Pro, K20 Premium, K30, K30, K30 5G, K30 Racing, K30 i 5G, ये सारे डिवाइसेस में अपडेट देखने को मिलेंगे। K40, K40 Pro, K40 Pro Plus, K40 Gaming, K40 series में जो है ये सारे डिवाइसेस में अपडेट देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करूं MI 9 series की भी और दो डिवाइस है, MI 9AC and MI 9i Lite, ये दोनों डिवाइस में भी जो है MIUI 13 का अपडेट देखने को मिलेंगे। इसके बाद आता है MI CC9, CC9 Pro, CC9, ये सारे डिवाइसेस में अपडेट देखने को मिलेंगे। MI 9T, MI 9T Pro, MI 10, MI 10 Pro, 10, MI 10 Ultra, MI 10S, ये सारे डिवाइसेस में भी आप जो है अपडेट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स बताना चाहूँगा यहाँ पे और एक बात आपको ऐड करना चाहूँगा, इसमें जो है फ्रेंड्स ये जो अपडेट है अक्टूबर की एंड तक जो है इसका जो बीटा प्रोग्राम है शुरू हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर जो है मतलब इस साल की एंड तक जो है आपको जो है बीटा प्रोग्राम भी शुरू हो जाएगा। एंड इसका जो स्टेबल अपडेट है 2021 के फर्स्ट हाफ में जो है आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी जो लीक निकल के आया है एंड्रॉइड 11 बेस ये अपडेट होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स और कुछ डिवाइसेस का नाम है मैं आपको साथ शेयर कर लेता हूँ। MI 10T, 10T Pro, MI 11, 11 Pro, 11 Ultra, 11 Lite, 11 Lite 5G, 11i, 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 11x and 11x Pro। इसके बाद आता है MI Note 10, Note 10 Pro, Note 10 Lite and MI Mi Mix Fold, Poco F2 Pro, Poco F3, F3 GT जो लेटेस्ट जो अभी जो हाल ही में लॉन्च हुआ है पोको F3 GT, इसमें भी आपको ये अपडेट देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ Poco X2, X3, X3 NFC edition जो है इसमें भी अपडेट देखने को मिलेंगे। X3 Pro device में भी अपडेट देखने को मिलेंगे। Poco M2, M2, M2 Pro, Poco M3, M3 Pro 5G, Poco C3, इसमें भी जो है आपको अपडेट देखने को मिलेंगे। एंड फ्रेंड्स और भी दो डिवाइसेस का नाम मैं इसमें इंक्लूड करना चाहूँगा, Black Shark 3, 3 Pro, 3S and Black Shark Pro and 4 and 4 Pro, ये सारे डिवाइस में भी अपडेट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये जितने भी सारे डिवाइसेस का नाम मैं बताया ये सारे डिवाइस में जो है आपको MIUI 13 का अपडेट बहुत ही जल्दी मिलने वाला है। अब मैं बात करता हूँ इसका कुछ लेटेस्ट Features की। MIUI 13 में आपको ऐसा क्या लेटेस्ट Features मिलने वाला है जिसके लिए आप वेट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स टॉप 15 जो है Features मैं आपके साथ शेयर करूंगा।
न्यू एनिमेशन के साथ जो है ये जो है लेटेस्ट UI आपको देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ new theme design and improve किया गया है जेस्चर को। थीम डिजाइन में आपको न्यू देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ जो जेस्चर है इसे भी इम्प्रूव किया गया है। इसके साथ साथ इम्प्रूव किया जा रहा है बैटरी परफॉर्मेंस। बैटरी परफॉर्मेंस में भी जो है आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। इंप्रूव किया जा रहा है जो यूजर इंटरफेस है इसे भी जो है ईजी टू यूज किया जा रहा है। एंड फ्रेंड्स इसमें जो है आपको बताना चाहूँगा काफ़ी ज़्यादा जो है इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। MIUI 12.5 12 से जो है 13 में आपको जो सिक्योरिटी है इसे जो है और भी इन्हेंस किया गया है। सिक्योरिटी के मामले में जो है काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एंड फ्रेंड्स बताना चाहूँगा इसके साथ साथ जो टच सेंसिटिविटी है इसमें भी जो है आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ जो एडिटिंग फिल्टर है, वीडियोस फोटोज़ की जो एडिटिंग फिल्टर है इसे भी जो है इंप्रूव किया जा रहा है। जो स्क्रीनशॉट स्क्रोलिंग Features है इसे भी जो है इंप्रूव किया जा रहा है इस अपडेट में। इसके साथ साथ जो शेयरिंग मेनू है, ऐप शेयरिंग जो मेनू है इसे भी जो है इंप्रूव किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग Features है इसमें भी जो है इंप्रूवमेंट आपको लाया गया है। MIUI 13 में जो है आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ इन्हेंस किया गया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को जो है इंप्रूव किया गया है। इसके साथ साथ मैं बताना चाहूँगा जो एयरप्लेन मोड है इसे भी जो है इंप्रूव किया गया है। एंड फ्रेंड्स काफ़ी सिनेरियो में जो है हमें लैगिंग इशू हमें देखने को मिलता था MIUI 12 में, तो 13 में जो है ये भी जो है आपको इंप्रूवमेंट होते हुए देखने को मिलेंगे। इंप्रूव किया गया है नोटिफिकेशन पैनल को, social media apps faster reply. इसके साथ साथ जो यूजर एक्सपीरियंस होने वाला है ओवरऑल काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस होने वाला है इस MIUI 13 की अपडेट में। इसके साथ साथ जो स्टोरेज एक्सपीरियंस है एंड स्टोरेज की जो काम करने की जो क्षमता है इसे भी जो है इम्प्रूव किया गया है। इसके साथ साथ जो पावर सेविंग मोड है इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया गया है। आफ्टर अपडेट जो है पावर सेविंग मोड में आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ बताना चाहूँगा इंप्रूव किया गया है नोटिफिकेशन सिस्टम। इसके साथ साथ जो एप्लीकेशन जो रनिंग की जो स्पीड है इसमें भी जो है आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिलेंगे। ओवरऑल जो है काफ़ी बढ़िया अपडेट है। तो फ्रेंड्स बताना चाहूँगा MI की जितने भी सब ब्रांड है, ओप्पो की बात मैंने बताया, ब्लैक शार्क की बात मैंने बताया, MI की बात मैंने बताया, एंड फ्रेंड्स जो Xiaomi की डिवाइस है, Redmi की डिवाइस है, ये सारे डिवाइसेस के नाम मैंने बताया। ये सारे डिवाइसेस में जो है ऑलरेडी ये अपडेट जो है आना शुरू हो जाएगा। इस साल की एंड तक जो है बीटा प्रोग्राम भी शुरू हो जाएगा एंड कुछ यूजर्स को जो है स्टेबल अपडेट भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ इस लिस्ट में आपके डिवाइसेस के नाम है अगर आपके डिवाइस इसका नाम नहीं है तो आप हमें वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट के आंसर जरूर दूंगा। एंड फ्रेंड्स, इस लिस्ट में जैसे ही कोई लेटेस्ट डिवाइस अपडेट होते हैं उसकी जानकारी भी मैं आपको टाइम टू टाइम देता रहूँगा। आपको अगर इसी तरह की लेटेस्ट जानकारी रिलेटेड वीडियो पाना है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो के नीचे देखिए रेड कलर की सब्सक्राइब बटन है, उसमें क्लिक करके बेल आइकन का जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके डिवाइस में टाइम टू टाइम मिल जाए। हमारे चैनल के ऊपर फ्रेंड्स 86% व्यूअर्स जो है रेगुलर वीडियो देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी एक सब्सक्राइब, एक लाइक, एक कमेंट हमें बहुत मोटिवेट करते हैं एक नए वीडियो, एक फ्रेश कंटेंट लाने के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एंड इस वीडियो के रिगार्डिंग जितने भी सारे क्वेरीज है ना, एंड जितने भी सारे डिवाइसेस का नाम है, सारे जानकारी मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया, आप वहां से भी जाके आराम से चेक कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, जय हिंद, वंदे मातरम।